लिपकि सच्चाई है कि सुप्रीम कोट के आदेश के बाद आपको देना पड़ रहा है इन सब चीजों से पहले हट जाओ और ये भी दिखा दो कि एक सिंपेथी केजरीवाल ने तो इस्तीफा दे दिया अच्छा इस्तीफा न देते तो क्या ये रह की क्या कर लेते आप बता या उनकी बहुत हर्दिक इच्छा नहीं है इस्तीफा देने की सुप्रीम कोट की इतनी गंभीर गाइड लाइन है कि वह इस्तीफा देना ही पड़ेगा एक यह जो इडी ने चार्ज लगाया है जो सीबी आई ने चार्ज लगाया है कि जो लीकर घोटाला हुआ हुआ है ज दिल्ली सरकार के सचीवाले नहीं जाएंगे मुख्यमंत्री आवास में नहीं दाखिल हो पाएंगे जिससे यह सिद्धोता है कि कि इतने गंभीर मामले में वो बेल पर रही है देख रहे हैं देशित न्यूज और मैं हूँ आपके साथ मानव गश्रव आपको बता दें जिस तरीके से आज अर्विंद केजरी वाल ने अपने इस्तीफ़े की बयान है वो दे दिया है कि दो दिन के बाद वो इस्तीफ़े दे देंगे उसको लेकर लगातार दिल लेके जनता की इस पर क्या रहा है वो जानने के लिए हम लोग राजीव चौप में मौजूद और आपको बताएंगे कि किस तरीके से जनता इस वार क्या सोच रहे है क्या स्तीफ़े देने के बाद में दुवारामादी पार्टी की सरकार बनने वाली है या फिर इस वार बीजेप के बारे में आपने पूछा कि वो दो दिन बाद इस्तीफा देंगे तो वो आपको मैं बता दूँ कि वो अपनी मर्जी से थोड़ी दे रहे है या उनकी बहुत हार्दिक इच्छा नहीं है इस्तीफा देने की सुप्रीम कोट की इतनी गंभीर गाइड लाइन है कि उनको इ दिल्ली सेक्रेट्रियेट नहीं जाएंगे दिल्ली सरकार के सचीवाले नहीं जाएंगे मुख्यमंत्री आवास में नहीं दाखिल हो पाएंगे और जो केस चल रहा है उस केस के संबन्द में सारवजनिक मंच से या फिर व्यक्तिकत रूप से कोई टिपड़ी नहीं करेंग अवी वह बरी नहीं हुए मामले से तो ऐसे में वह क्या करेंगे उनके पास कोई रास्ता नहीं बसता अगर वह जबर्दस्ती सूक्सान होगा दिल्ली की जनता उन्हें खीज़ के कि आप आपको रोक दिया तो आप दे दीजिए किसी और पाटी को मना दिजिए कम से कम कारे लगाएगी इतने सरते नहीं लगाएगी उनको यह आबास नहीं था लेकिन जब我說 बेल उनको ग्रांट की सुप्रीम कोट ने तो ससर्थ जमानत दी है इन इन सर्थों का पालन करना है अगर वो सर्थे तोड़ेंगे तो हो सकता है उनकी बेल कैंसिल हो जाए रिटरंट जेल जाना पड़े तो उन सर्थों को भी मानना है उनको ठीक है वो सर्थे हैं उसी सर्थों को म वह उनको उस्तिफा देना ही है पार्टी चलानी है अगर जबरन रहते हैं उनकी छवी खराब होगी पहले से ऑल्रेडी छवी खराब है तो अब यह देखना है कि कि वो किसको इमान दार और में अगनी परिक्षा दे रहा वो तो शुरू से ही कह रहे हैं लेकिन आप देखिए जो ED ने चार्ज लगाया है, जो CBI ने चार्ज लगाया है, जो लीकर घोटाला हुआ है, जो money laundering case हुआ है, उसमें अर्विन केजरिवाल मुख्य साजिस करता थे, बकायदे चार सीट में भेजा है, अर्विन केजरिवाल का नाम, जो South के जो सरत थे, उनको arresting के बाद जो उनक कि मैं इमानदार हूँ, तो सुप्रीम कोट गलत है क्या, या फिर ED और CBI की एजनसी गलत है क्या, बीजेपी खरीदी हुए, ED और CBI, ने किसी के कह देने से खरीदी हुई है, ये तो कहते हैं कि सबसे इमानदार मैं हूँ, बाकिज़र चोर है, तो क्या, यहीं एक इमानदा है, उसके बाद इनको ED ने अरेश्ट किया है, ऐसे रही कि जारे कि आहां पड़र की 9-9 संबन भेजे गए, जब संबन को नहीं माना तो उसके बाद इनको बुलाया गया, अब यह कहते हैं कि मैं इमानदार हूँ, तो यह हर चोर कहता है देश में कि मैं इमानदार हूँ, आ क्या लगता है कि अभी जो इसे बात कर रहे हैं इमानदारी की और अगनी परिक्षा की तो अभी हरियाना में इनकी इमानदारी चलने वाली है, आप देख लिजिए हरियाना में यह आज पहली बार नहीं लड़ रहे हैं, पहले भी लड़ चुके हैं, यूपी भी लड़ च लोग पर से अब इनको भी हरियाना की जनता जेले हरियाना के लोग कि हमारे लिए किस नहीं किया है तो हमेशा रंग बदल देते हैं दिल्ली में आएंगे तो कहेंगे कि नहीं यहां बाहरी लोग आ तो तो यह काम किया है हरियाना के लिए दिली के लोग तो ऐसे ही आपको जहल रहे हैं आप इसी अपने जुनियर को बना देते या पार्टी में जोर नंबर दो है नंबर तीन उसको बना देते लेकिन को रहना था उसमें दिली की जनता का नुकसान हुआ आपको एक उधान जी पर आरोप लगा था अडवानी जी ने क्या कहा था कि जब तक मैं आरोप से बरी नहीं हो जाओंगा तब तक कोई मुकर चुनाओं नहीं लड़ोंगा अगर यह कहते हैं कि मैं इमांदार हूं अब मैं इस्तिपाद हूंगा अब तक हम लोग बरी नहीं हो जाते यह क्या है आप यह दिली की जनता के साथ इमोशनल काट खेलना चाहते हो आप सिंपैथी लेने का कोसिस कर रहे हो दिली की जनता ने बहुत चुनाओं देखे हैं बहुत पार्टियां देखे हैं तो यह कि कैसे दिली की जनता किसी की मुशनल में नहीं आने वाली है वह पढ़ी लिकी समस्दार और वह जांती है कब क्या करना है। उसको पता है कि बीजेपी हमारा विकास रोकर रहे हैं लगातार बीजेपी हमारे पर केसी कर देती है हमारे दो अभी गयानमंत्री जेल के अंदर से तेंदर जैन है अमरतुल्ला खान है आप मानों जी बताइए आप वरिश पतकार हैं अगर कोई भी सांसद हो विधायक हो मले MP, MLC हो या कोई भी हो माननी व्यक्ति हो अगर वो अपराद करेगा तो क्या हमारे देश में उसको सजा नहीं दी जानी चाहिए तो अगर इन आम आद्मी पार्टी से जुड़े या BJP या कोई भी पार्टी हो अगर वो अपराद करेगा तो कानून तो सब पर लागू होना चाहिए हमारे पर आप सब्सक्रावला जाए तो आप फिर यहां कियों कह रहे हैं कि BJP वाले अपना कार रहे बीजएपी की सरकार अपना काम कर रहे हैं वो किसी पार्टी और किसी जाति धरम को देखके अपरादियों पर कारवाई नहीं कर रही है एक्चुल में जो अपरादी है एक्चुल में जो रियल में जो अपरादी है उसको अब उसके धरमियान अगर इनके लोग आ रहे हैं तो उसमें क्या बीजेपी को आप दोसी बताएंगे वो तो आप यह जाके पूछते क्यों नहीं कि हमारे पेखिया charging हैं अगर इनको शक है कि हमारे उपर कहले हे तो सुप्रीम कोट में जाते क्यों नहीं चाहता है जाकरन ही कि हमारे अंदर गलती है थे मिधिनस है कि जो गलत कर रहे हैं उनको ही दिया जा रहा है कि जड़िवार भलेकर आप जानते ही कुन होने वाला है उनको ज्यादा-सिंपडी आप भासन में आपने देखा वेट सबकित है उपक हरे है कि सराब घुटाला का आघ. मामला चल रहा है। जो मनी लांड़ृं का मामला चल रहा है। यह सच है की जूट है। यह जनता को मालूँ है पाकि CAE May,,प नियालए में जान चली रही है!! वो तो आज निकल्षया। दूद विकास कारे आगे बढ़ते, लेकिन वो अउरुद रहा इतने दिनों तक, इन्होंने नहीं दिया इस्तिफा, तो ये गलत है, आप अपने कुर्सी के लिए, आप अपने पद प्रतिष्था के लिए आप दिल्ली का विकास क्यों रोकेंगे, आपको दे दिना चीए था, अगर एक सिंपैथी लेने का प्रयास कर रहे हो, जबकि सच्चाई है कि सुप्रीम कोट के आदेश के बाद आपको देना पड़ रहा है, क्योंकि जानते हो कि हम दिल्ली में कुछ काम करने ही पाएंगे, और अगर काम नहीं करेंगे, तो जनता हम पर नाराजगी करेगी, जनता हम सुनीता केजरिवाल का बार बार नाम सामने आ रहा है, क्या पता उनको सीम पद का दावेदर बनाते हैं, अब देखिए वो उनकी आपनी पार्टी की बात है, सुनीता केजरिवाल पे मैं कोई टिपड़ी नहीं करूंगा, या उनके पार्टी में कोई कौन मुख्यमंत्री बनेगा, क्या करेंगे, आगे क्या मैं इस पे कोई टिपड़ी नहीं करूंगा, लेकिन इतना कहूंगा कि परिवारवाद अगर न चले इस देश में तो ठीक है, बाकि उनका अपना दल है, अपना पार्टी, अपना भहुमत है, जिसे चाहें वो बनाए, लेकिन थोड़ा स अगर हिमानदार अपने को बोलते हैं, तो परिवारवाद से थोड़ा बचे, यह मैं ब्यक्तिकर दूर्प से कह रहा हूं, तो उनकी अपनी पार्टी है, वो लोगता है, क्या होगा, क्या समयदानिक परिस्तितियां बनती है, क्या LG का क्या रोल है उसमें, और क्या वो कैसे सरकार बनाने के लिए आमंतीत करते हैं, क्या होता है, वो तो देखने वाली बात है, लेकिन अब उस पर देखना है, फिलहाल तो यह देखना है कि दो दिन बाद वो क्या करते हैं, क्या क्या बाद शेखने हैं, इसका कास् करते हैं, झाल झाल